ऐसा लगता है कि अभी अभी आ रहे हैं भवंते महराज मनुने का दीरज रखो इतने ही में त्रप्त हो गई हो तुम हेल्थ में लगई बस त्रप्त हो गई हो केवल तुम्हारा लक्ष स्वास्थ बनाना था कि परमात्मा को प्राप्त करना अच्छा बोलो आज कल लोग हेल्थ बनाने में लगे हुए हैं परमात्मा को प्राप्त करने में नहीं लगे हैं एक सज्जन बोले महराज जी हम लोग बृत करते हैं एकादसी का बृत करते हैं अमावश का बृत करते हैं सोमार का बृत करते हैं मंगलवार का ब्रत करते हैं ब्रत इसलिए करते हैं कि भगवान मिलें मैंने का मूर्ख मत बनाओ जिस दिन तुम ब्रत करते हो उस दिन 1000 रुपया का पेमेंट हो जाता है फलहार में बोलो होता कि नहीं होता जिस दिन लोग बृत करते हैं उस दिन हजार दो हजार का फलहार बन जाता है कि नहीं बन जाता है भोजन से ज़्यादा महगा पड़ता है कि नहीं पड़ता है तो तुम भगवान को प्राप्त करने के लिए बृत कर रहा है कि हेल्थ बनाने के लिए कर रहा है बूलो भई जुट क्यों बोलते हो यह बृत का नात क्यों करते हो याद रखना बृत तो यह जो मनुजी कर रहे हैं बूलो है बृत कि नहीं यह मनुजी जो कर रहे हैं यही बृत हैं यह नहीं कि पांच कलो कलाकंत मिल crimes घobile है और यो you इकादसी हो गई बहुत बढ़िया एकादसी रही आज तो क्या पूछना ये ब्रत है ये ब्रत नहीं है प्यारे केवल मात्र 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 फलहार हो लगुनात्र फलहार अल्पाहार फलहार में भी अल्पाहार जिससे हमारा शरीर शिकस्त ना हो जाए हम कम से कम चलने फिरने की छंता रख सकें इसके लिए हम मात्र फलहार में भी अल्पाहार लें स्वल्पाहार जिसको कहती है ठीक है ना तब माना जाएगा कि सच्चा तुम बृत कर रहे हो सच्चा बृत भी माना जाएगा समझे लो एक बार हम क्या वतामें आपको इकादशी के दिन एक महत्मा मेरे पास आगए बुढे स्वामी जी एकादशी है मैं तो बृत में ने का हमारे हाँ फ़लाहर बनता है भंडारे में तो वो तो सभी के लिए बनता है माराजी वो हम भंडारे में गय थे तो पंगत तो हो चुकी है मैंने का जच्छ तो कोई बात नहीं है तब मैं विवस्टा किये देता हूँ समय से आप नहीं आए लेकिन आ गए हो तो आपको फलार मिलेगा मैंने का फलार में आप क्या लेते हैं ये बताएं आप बताएं फलार में बोले महराजी पांच कलो आम और पांच कलो कलाकंद और तीन कलो दही और दो कलो रबडी इतने ही मगादोस परियाप थे क्या मैं कोई राच्छा सुखा दू हूँ मैंने का देखू ये लंबा बजट बोले इतनी परियापत है फैब सीधी सी बात हम लोग खाने के लिए जी रहे हैं नहीं नहीं ये सिध्धान्त नी होना चाहिए हम खाने के लिए ना जियें हम अपने लिए ना जियें हम तो अपनों के लिए जियें और भगवान के लिए जियें भगवत प्राप्ति करने के लिए यह सिद्धान्त होना चाहिए महराज मनु अपने लिए नहीं जी रहे हैं बोलो संपून विश्टु का कल्यान करने के लिए जी रहे हैं कि नहीं जी रहे हैं यह जो तपस्या कर रहे हैं वो अपने लिए नहीं कर रहे हैं बोलो संपून विश्टु के कल्यान के लिए तपस्या कर रहे हैं कि नहीं मन से तो तुम्हारा कल्यान हो जाएगा सारी की सारी भ्रमात्मक स्थितियां समाप्त हो जाएंगी हमेशा हमेशा कि मैं निचोड सुना रहा हूँ सार सुना रहा हूँ कर महराज मनु को बाणी सुनाई दी तुधि पुष्च न भय सुआए मानु अब ही भवनते आये जैसे अभी भवंते चले आ रहे हूं ये बाणी ने कहा ब्रह्मपाणी बोली मांगो बाणु जो मांगोघें हम देने को तयार हैं मांगो मनु जी ने कहा देने वाला जब तक सामने नहीं आ जाएगा तब तक हम क्या मांगें देने वाला सामने तो आवे ब्रह्म की बाणी ने कहा कि मैं दे तो सकता हूं ब्रह्म बोला मैं दे सकता हूं बाणी बोली मैं दे शकती हूं लेकिन बाणी ने का कि मैं आ नहीं सकती हूं ब्रह्म कहता है मैं आ नहीं शकता हूं दे सकता हूं मनु जी ने का आप क्यों नहीं आ सकते हैं ये बताओ मनु जी ने का आप क्यों नहीं सकते हैं भगवान ने का इसलिए कि मेरा कोई आकार नहीं है मेरा कोई आकार ही नहीं है इसलिए मैं क्या दे दूँ आके बैसे दे सकता हूँ जो मांगोगे मनु जी ने कहा जिसका कोई आकार नहीं है मेरी दृष्टी में वो बिलकुल बेकार जिसका कोई आकार ही नहीं है मेरी दृष्टी में वो बिलकुल बेकार आपको देना है तो आकार लेकर के आना पड़ेगा मैं आपसे बात पूछना चाहता हूं क्या भक्तों को आपने दर्शन नहीं दिया भगवान ने का दिया तो यदि भक्तों को आपने दर्शन दिया है तो क्या मुझे दर्शन नहीं दे सकते बाणी ने कहा कि भक्तों ने आकार स्वयम दिया मुझे और जो भक्तों ने आकार दिया उसी आकार को लेकर के में आ गया मेरा अपना कोई निजी आकार नहीं है एक संत ने तो बहुत अच्छी बात कही क्या ना मैं निराकार हूँ ना मैं साकार हूँ भक्त की भावना से तदाकार हूँ भक्त जैसा आकार देता है भगवान उसी आकार में आ जाते कि नहीं आ जाते कौन नहीं जानता है भक्त प्रहलाद में भगवान का आकार चाहा तो खंब से नर्शंग बन करके प्रगठ हो गए और भक्त पहलाद को दर्शन दे दिए बोलो दे दिये कि नहीं दे दिये नर्शंग के रूप में प्रगठ हो गए कौन नहीं जानता है कि मीरा को बिसके प्याले में ही शाम सुंदर के रूप में प्रगठ हो गए वो बिस ही भगवान बन गया बोलो बन गया बिस भगवान की नहीं तो मैं कहना ये चाहता हूँ कि भगवान उसी आकार में प्रगठ हो जाते हैं मनु यदि तुम चाहते हो कि मैं आकार लेकर के आऊँ तो मुझे कोई आकार दो में ओही आकार लेकर आऊँगा मन लीजिए मैं अपने पसंद का आकार लेकर आगया तुमने कह दिया हमें ये पसंद नहीं है तो हम फिर मेकप करें जाके वापस जावें फिर मेकप करें तो ये उच्ट नहीं होगा इसलिए तुम्हीं बता दो आकार दे दो हम उसी आकार में आ जाएंगे अब मनुजी आकार दे रहे हैं द्यान से सुनना है बहुत ब्रियाद जो सरूप बस अरे सिव मन माही और जही कारन मुझी जतन कराई जो भु सुन्डी मन अरे मालस हंसा अगुन सगुन जही निगम प्रसलंसा देखई हम सरूप भरी लोचन कृपा करहू प्रनतारत मोचन देखई हम सरूप भरी लोचन कृपा करहू प्रनतारत मोचन कृपा करहू प्रनतारत मोचन कृपा करहू प्रनतारत मोचन मैं जो भगवान स्योत करदय में हिर्द्यस्त है वही रूप ले करके आप प्रगठ हो जाएं ऑज्छा आप सब जानते हैं भगवान संक्र के हिर्दय में कौन सा रूप हिर्द्यस्त है अब 더ड़ा सा इस पर ध्याना कर सित कराना चाहता हूं जो स्वरूब बस्यूमनमाही संकर जी के मन में कौन सा रूप बसा हुआ है संकर जी के हिर्दय में कौन सा रूप हिर्दयस्त है अच्छा भाई आप जिसके नाम का जब करते हों इमानदारी से बताओ वही परमात्मा आपके हिर्दय के अंदर आएगा क्नि आएगा निश्च संकर जी जिसके नाम का जब करते हैं वही भगवान स्यू के हिर्दय में हिर्दियस्त हैं। तब संकर जी से पूछा गया कि आप किसके नाम का जब करते हैं। तो संकर जी तो तुम पुनि राम, राम, दिन राती ओ सादर जब हूँ अनंग अराथ बोलो भगवान संकर दिन रात राम, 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 राम बोलो यही जबते हैं कि नहीं तो संकर जी के हिर्दय में राम जी बैठे कि नहीं बैठे और बोलो आज मनु जी सगुन साकार रूप में स्री राम को ही प्राप्त करेंगे कि नहीं करेंगे करेंगे, आपने सुईकार कर लिया कि हां महराज करेंगे तब तक एक सज्जन खड़े हो के बोले मारा जी रुको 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 मैंने का क्या बात है क्या बात है बोले इसमें हमें संका है मैंने का संका क्या है बोले आपने ये का तुम पुन राम राम दिन राती सादर जपहू अनंग अराती राम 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 दिन रात संकर जी जबते हैं हमने कहां जबते हैं तो फिर गोसामी जी ने ऐसा क्यों लखा कि राम राम सिव सुमरन लागे तो जाना सती जगत पती जागे इसका मतलब फोए थे तभी जगे तो दिन रात कहां हो गया अब कहां दिन रात है आप ही बताएं मैंने माथा पकड़ लिया क्या बताओं इसको क्या समझाओं कैसे समझाओं अच्छा चौपाई ये भी है कि नहीं राम राम सी उस्मरन लागे तो जाना सती जगत पती जागे और एक चौपाई ये भी है जो मैं कह चुका हूँ तुम पुने राम राम दिन राती दिन और रात तो कहे मारा दिन रात अगर राम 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 संकर जी जपे तो फिर ऐसा क्यों लखा कि जाना सती जगत पती जागे जागेवानी सोय थे तो सोय थे तो राम राम कैसे कहे आप ही बताओ मैंने का सास्त्र कहता है तुम समझते नहीं हो सास्त्र कहता है सास्त्र की बात माननी चाहिए तो वोले सास्त्र क्या कहता आप बताईए सास्त्र कहता है कि आप जब सोने लगें तो सोने के पहले आप राम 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 कहके सो जाएं और जब जागने लगें तो राम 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 कहकर के जागें इससे होगा क्या शास्त्र कहता है इससे ये होगा कि कोई भी प्रानी राम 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 कहके सोएगा और राम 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 कहके जगेगा तो सोने और जागने के मध्ध में जितनी भी स्वासाएं चलेंगी वो सब राम राम के भजन से जोड़ दी जाएंगी इसलिए सोते समय भी आपका भजन ही माना जाएगा अब बोलो इसमें कोई घाता है इमानदारी से बताओ अब किसी भी पार्टी का आदमी हो राम राम कहके सो जावे तो कोई दिक्कत है बताओ भईया कौन परेशानी की बात है फाइदा ही है कि राम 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 कहके हम सो रहे राम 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 कहके हम जगें यही नियम है वो आजकल बड़ी भीडमना है आजकल लोग सोते हैं तो राम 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 कहके नहीं सोते आजकल लोग तेली वीजन देखके सोते वो लोग सोते की नहीं सोते घर घर में टीवी लगी है टीवी देखके सोते हैं लोग, अच्छा जब जगते हैं तो राम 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 कहके नहीं जगते हैं, संकर जी राम राम कहके जगे पारवती जी समझ गई, सती जी समझ गई, मेरे पती जग गई, क्योंकि राम राम कह रहे, वो आज कल की पतनी समझ जाती है, पती जगता है कब समझती है पती राम राम कहे तब नहीं समझती पत्नी जगए पती कहे चाय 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 तो पत्नी समझ जाती जगए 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 तुरंत चाय की विवस्था करो अच्या बोलो चाय बनाके ले जाती है बैड़ाई पर बैठे वैठे पी लेते हो कि नहीं पी लेते ह आय है कि जहर है, सोचो जरार, और मैं कहता हूँ कि चाय चाय कहके तुम जगे, तो दिन भर तुमारा चाय चाय में निकल गया, चाय चाय का मतलब है असांती, क्यों, चाय चाय का मतलब क्या है, तुम सब जानते हमारी भासा समझ रहे हो, कि नी समझ रहे हैं, चाए चाए का मतलब है असांती मैं दावे से कहता हूँ चाए चाए कह करके मत जगो प्यारे राम राम कह करके जगना जो राम राम कह करके जगते हैं उनका पूरा दिन सांती में बितीत होता है शांती में गुजर जाता है क्योंकि राम राम से सांती मिलती है राम जी के नाम से क्या मिलती है सांती मिलती है बोलो मिलती है कि नी मिलती है राम नाम इसलिए लिया जाता है राम नाम का जब इसलिए किया जाता है क्योंकि शांती का अन्भव होता है सांति प्राप्त करना हैं तो राम राम जपो मैंने का इसलिए भ्रम दूर करो संकर जी का 24 घंटे का राम राम जपना माना जाएगा क्योंकि स्वासाओं से वो राम राम ही निकलेगा इसलिए सोने की स्थिति में जो स्वासाइं निकली हैं वो सब राम नाम के संकृतन से तक आप सामने महीं आ जाएंगे और आकार में वही दे रहा हूँ जो भगवान संकर के हिर्दय में हर्दियस्त है जो भुसुंडी जी के मनमानस में हर्दियस्त है मनमानस में इस्थित है जो भुसुंडी के मनमानस में इस्थित है जो शिव जी के हिर्दय में हिर्दियस्त है वही आकार ले करके आप आजाएं तो संकर जी के हिर्दय में कौन सा रूप है राम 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 और राम कौन है रगवन्स भूशन राम बोलिए रगवन्स भूशन राम की जय वही राम है इसलिए नील सरो रुह नील मनी नील नीर धर्श्यां लाजय तंसो भान रखी कोटी कोटी सतकां बात समझ में आ गयी? नील सरो रुह नील मनी नीला मुजश्यां मलकों लांगम सीता समारो पितवाम भागम बोलो वही नीला मुजश्यां है कि नहीं? हमारे राम जी कैसे है निलाम मुझश्याम है की नहीं और नील सरोरोहि नील मनी नीर नीर धर श्याम सामने प्रगट हो गए और जैसे ही प्रगट हुए तो कहा मनूँ अम्में आगया हूँ एक काम करो, जल्दी मांगो जल्दी मांगो क्योंकि तुमने बुलाया मैं चलाया कोई दूसरा बुलाएगा हमें जाना पड़ेगा इसलिए जल्दी जो मांगो मैं फटा फट दूँगा हो चला जाओंगा जल्दी मांगो जल्दी मांगो हमें कोई दिखकत नहीं तो नो जी बोली दीखो आये हुए भगवान को वापस मत करो मंगलो मनु जी बोलेदस ऐसी चुपँ में जानती हो तुम शांत रहोँ जो मैं कहूं उसको तुम स्विकार करना सत्रुपाजी Mike आज कलकी होती तो कहती तुम मांगना और नहीं जानते तुम पीछे हटो मैं मांगूंगी, देने वाला भी घबडा जाएगा, ऐसा मांगूंगी, लेकिन कितनी मर्या दित हैं पती ने इशारा किया तो तुरंत पीछे हट गई और हाथ जोड के खड़ी हो गई, ऐसा होना चा समाज में नारी का सरूप होना चाहिए तो भगवती सीता जैसा होना चाहिए और पुरुष का सरूप होना चाहिए तो स्री राम जैसा होना चाहिए आज यही यग भगवान से मेरी कामना है यही मनत मनोती है कि है यग भगवान समाज में पुरुषों को स्री राम से जोड़ यहीं कामना है आज हर व्यक्ती चाहता है कि मेरी पत्मी सीटा जैसी हो लेकिन ध्यान रखना अगर तुम ये चाहते हो के भगवान हमारी पत्मी सीताः जैसी हो तुम्हें राम जैसा बनना पड़ेगा यह नहीं कि पत्नी सीता जैसी हो तुम खरदूशन हो तो क्या मतलब निकला कोई अर्थ निकला कि इसलिए प्यारे राम तुम्हें बनना होगा तो निश्चित है कि तुम्हारी पत्नी सीता बन करके तुम्हें दिखाएगी कि आज सत्रूपा जैसी मर्यादित पातिप्र धर्म का पालन करने वाली पती पर आये ना आज हाँ जोड़ करके खड़ी हैं बगवान ने का अच्छा ठीक है आप अपनी विधा से मागें आराम से मागें अपनी विधा से मागें क्या चाहिए अम्मनू जी कहते हैं दानस रोमनी कृपा निधी नाथ कहूं सत्भा दानस रोमनी भगवान बोले डारेक्ट मांगो बेसेशन रिश्रस्रन लगाने की कोई जरूवत ने तुम तो सीधा मांगो हम दें हो चले जाए ये दानस रोमनी क्यों कह रहे हो मनू जी ने कहा मागने का तरीका दुनिया वालों को बता रहा हूँ हमारी संतान मनू की संतान आगे होगी तो अपनी संतान को मैं ये संके दे रहा हूँ कि मागने का यही तरीका है इसी विधा से मांगो जैसे अतिरूद्र महायग हो रहा है 1111 कुंडात्मक अतिरूद्र महायग है अब बोलो भाई आप सबने सहयोग किया कि नहीं किया सबने सहयोग ना किया होता तो इतना बड़ा ये कुम्ब कैसे लग जाता ये विदुसा जिले का कुम्ब नहीं है प्यारे ये भोपाल संभाग का कुम्भ नहीं है ये पूरे मठ प्रदेश का महा कुम्भ है ये साधारन यग नहीं है ये साधारन यग नहीं है ये सोभाग जो आज तुम्हें मिला है और मैं आँगे इस यग्गी की विसेष्टा बताने जा रहा हूं और रगवंश की विसेष्टा भी बताने जा रहा हूं कि रगवंश में कैसे कैसे यग हुए है आकर एक्ष्वाक वंश रगवंश के रूप में प्रतिश्थापित हुआ इस वंश को सूरी वंश को इस्थापित करने वाले महराज इक्ष्वाक है लेकिन आज कोई एक छाक वन्ष नाम नहीं लेता है सब रगवन्ष नाम लेते हैं वोलो लेते हैं कि नहीं लेते कैसे रगवन्ष हुआ किन विसेस्ताओं से हुआ है बस ध्यान से सुनना मन लगा करके सुनना आंगे वो सारी किशारी पारी दर्शिता आपके सामने आ और इसी कथा में आप सबको सुनने को मिलेगा आज तो विसाल जन्शमुदाए जहां भी निगाहे डाल रहा हूं वहां केबल हमें भक्त ही भक्त दिखाई दे रहे हैं पीछे तक यह पांडाल भी बढ़ाया गया है शायरों में लेकिन मैं देख रहा हूं देवियों की जिखा में पुर्षों ने इस पांडाल को भर दिया है मुझे लगता है कि चाथ बढ़ता रहेगा आप बढ़ते रहेंगे तो पांडाल बढ़ता रहेगा लेकिन भंधारा to 10 तारी को होगा कि pρεंडारा to 10 को ही होगा विशाल रोज ही भंदारा चल रहा है सामानी यग्गों में जैसे पुर्णाहुती के बाद भंदारा होता वैसा तो प्रति दिन भंदारा उससे बड़ा रोज ही चल रहा है प्रति दिन भंदारा चल रहा है वो भंदारा नहीं होगा दस्तारी का महा भंदारा होगा प्यारे वुसाधारन भंडारा नहीं होगा, ये कुम्भ लगा हुआ है, ये महार कुम्भ लगा हुआ है, आज महराज मनु कहते हैं मागने का तरीका में बता रहा हूं, कि यग्ज के लिए आपने मांगा अच्छा तो मागने का भगवान मुझे करा कि वो ले तरीका क्या है जरा हमें भी बता दू कई यही तो दान सिरो मनी आप दान सिरो मनी हैं दानियों में सिरो मनी दान जैसे आप किसी कंजूस के हां मागने जाएं समझे ना ज़रा तरीका किसी कंजूस के हां मागने जाएं एक सज्जन बोले महराज कंजूस क्या होता है कंजूस क्या होता है मैंने का कंजूस अलग होता है मक्खी चूस अलग होता है बोले मक्खी चूस अलग है हमने का हाँ बोले गजब की बात है हमने कंजूस सुने थे मक्खी चूस नहीं सुने थे हमने का कंजूस और मक्खी चूस में इतना अंतर है क्या जैसे घी में मक्खी गिर जाए तो मक्खी चूस घी को अलग नहीं करेगा मख्षी को अलग कर देगा कंजूस मख्षी को अलग कर देगा और मख्षी चूस घीग में मख्षी पड़ गई तो मख्षी को लेगा फिर चूसेगा उसे फिर अलग करेगा ये मक्खी चूश लेकिन मैं आपको एक बात बताओं कंजूस और मक्खी चूशों की बात एक सर्जन बोले महराज जी हमारे पिता जी जो थे बोर दस ग्राम घी एक साल चलाते थे हमने का 10 ग्राम घी एक साल तो गजब की बात थे कियो दस ग्राम घी कैसे चलेगा एक साल महराज जी बात एथी के एक सीसी में उन्होंने घी रखा और धकन खोलते थे भोजन के समय और सीधा सीखो डालते थे उदाल में घुमा देते थे धकन बंद करके हमने का ऐसा तेरा बाप था बोले हमराज जी वो साल भर घी चला हमने का गजब हो गया एक बोला चुपकर हमारे बाप तो ऐसे थे और बाप के बाप बाप के बाप तीन चार पीड़ी से सो ग्राम घी खतम ही नहीं हो रहा मैंने का तो तेरी तीन पीड़ी से सो ग्राम घी खतम नहीं हो रहा वो कैसे बोले इसके पिता और पिता मैं तो धकन खोलते थे और सीक डालते थे और फिर दाल में घुमाते थे हमारे पुर्खे तो मैं धकनई के दाल में घुमा के सीधे रख देते थे धकन मकन खोलने की जरूरत ही नहीं अब बोलो भाई ये इस्थिती है लेकिन याद रखना आप रगवंशियों ने उदारता से दान किया है रगवंशी दानी होते हैं दान वीर होते हैं दान करना जानते हैं रगवंश के इतिहास में हम आपको कितने प्रकार के दानी हुए है अभी बताएंगे थोड़ी देर में स्री राम के जन्म के पहले और आपने दान दिया है खुल करके दान दिया है और जो नहीं दे पाए हैं वो निस्चित है कल परफों तक पेमिन्ट कुड़ा कर देंगे है ना कंफर्म है क्योंकि रगवंशी जो कह देते हैं वो करते हैं इसलिए एक बार कह दिया तो कह दिया है प्रान जाएं बर बचन न जाई प्रान जाएं बर बचन न जाई इसलिए रगवंशी जो कह देते हैं वही करते हैं प्यारे तो आओ भगवान कहते हैं कि दानस्त रोमनी बोले विसेष्टा यही है प्रसंसा करनी पड़ती है किसी कंजूस के यहां लेने जाओ तो वो देना नहीं चाहता है लेकिन आप जैसे ही पहुँचें तो यह कहें आपके पिताजी तो इतने उदार थे कि पूरे जिले में उनकी प्रसंसा हो रही है और आप उनसे सोगना उदार हैं तो कुछ नहीं देगा तो कुछ देगा कि नहीं देगा जल्दी बोलो कंफर्म है कि कुछ नहीं कुछ जरूर देगा मना नहीं करेगा इसलिए मागने का तरीका होता है प्रभू इसलिए मैं मागने का तरीका दुनिया को बता रहा हूं आपकी प्रसंसा नहीं कर रहा हूं ताकि दुनिया के लोग मेरी बात को सुन लें समझ लें इसलिए दान सिरो मनि क्रिपाल निधी नाथ कहों सत्वाव और चाहों तुम ही मेरी आप अई को चाहरे आप बग्वान बोले यह तो विचित्र मांग है तुम्हारी केवल हम तुम्हारे ही बंधन में बग जाएं तुम्हारे भोके नहीं बस फिर पूरे संसारका क्या होगा है इसलिए हमसे कुछ मागनों लेकिन तुम हमी को मांग रहे हो मनुजी बोले तो कोई बात नहीं है तुम ही समान सुत आप नहीं तो आपके समान कोई सुत हो उसे लेके आजाओ उसको दे दो सत्रूपा जी बोली मांगना था तो सुत क्यों मांगा इतना बड़िया सुत घरई में छोड़के आए और फिर सुत अरे सुत जब नालायक हो तब दूसरे सुत की दिमांड करना चाहिए क्यों भाई और यदि सुत लायक है तो पूर्णता आ जाती एक नहीं आ जाती है अच्छा बाई बताओ मनु जी का जो सुत था कल मैंने सुनाया था ना लायक था की नहीं था पिता के पदचुनों पर चलने वाला था की नहीं परम आग्याकारी है की नहीं जब इतना बड़िया सुत है तो उसी को बुला लेते क्या दिक्कत थी लेकिन डबल सुत ऐसा क्य हो तो आपके समान अगर सुत मिल जाए तो उसको भेलो भगवान बोले यही तो बात है राम समान राम निगम कहें बोलो राम जी के समान राम जी है दूश्रा कोई है दूश्रा कोई नहीं है भगवान बोले दूश्रा कोई है नहीं मेरे समान तो मैं ही हूँ दूश्रा कर तो दूसरा नहीं है तो आप ही आजाओ आप सरस खोड्याओं कहां जाई निर्फ तु ये तर्ने होब में आई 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 हमको दोहराना पड़ता है देखो डवल महनत पड़ रही है मेरे उपर क्यों पड़ रही है कि नहीं अ में आनन्द मिल रहा है कि नहीं सबने हाँ उठा दिया आनन्द मिल रहा है अच्छा एक बात बताओ गन्ने को आनन्द मिलता कि गन्ना का रस पीने वाले को मिलता गन्ने के रस को पीने वाले को आनन्द मिलता मिलता कि नहीं मिलता अच्छा गन्ने का रस एक गलास पिला दिया जाए फिर का जाए ओलू हाँ हाँ बहुत अच्छा है ओल लाओ लेकिन उस गन्ने से पूछो देखा एक वार पेरा फिर दोहरा करके फिर तहरा करके उसमें कुछ बचई नहीं है क्यों मुझे लगता है कि नो तारीक तक कुछ बचने दोगे साधू में कि सारा का सारा निचोड ले लोगे चलो कोई बात नहीं है चिंता मत करो हम अपने लिए नहीं जी रहे हैं अपने भक्तों के लिए जी रहे हैं इसलिए भक्तों के लिए हम सब कुछ कर सकते हैं हमारे अंदर जो भी ग्यान है वो सारे ग्यान को निच्छावर करके जाएंगे लुटा के जाएंगे आप जैसे भक्तों के बीच में चिंता करने की कोई आवश्यक्ता ने इसलिए मैं मन से सुनाता हूँ मस्ती से सुनाता हूँ और आपको प्रशन करता हूँ राम कथा का सार सुनाता हूँ निचोड सुनाता हूँ हाँ ज्यादा हम गाइन वादन में नहीं पढ़ते हूँ आप देखतों कभी-कभी गाड देते हैं, अब ये बिचारे ताकते न रह जाएं, इसलिए थोड़ा इनका भी मन रख लेती, नहीं ऐसे ताके रहते हैं माराज, कभी हमको भी मौका दोगे की नहीं, चलो तुम भी मौका ले लो, कोई बात नहीं है, तुम भी मौका ले लो, इसलिए इनको हम प्रोशाहित कर देते हैं, ये बच्चे अच्छे बादक हैं, गायक भी अच्छे, ये बड़े सुन्दर ये मनीराम जी, गंधर्व जी और ये चंदरप्रकास, ये सब लड़के अच्छे हैं, हाँ मैं तो वैसे एक बार हमने संगीतकारों को समय नहीं दिया तो संगीतकार पैर पकड़के बुलि महराज आपको संगीत अच्छा नहीं लगता है, हमने का चुप रहो, संगीत हमें बहुत अच्छा लगता है, ये साम बेद है, ये साम बेद है, ये साधारन ब्यवस्था नहीं है, इसको हम बेद के रूप में सुईकार करते हैं, ये वेद की परंपरा है पुलिम हराज जी तो आपने मौका क्यों नहीं दिया है वैसे थोड़ा सा दे देते मौका संगीत में मैंने का सुनो संगीत हमें हिरदय से प्यारा है लेकिन कोई बात नहीं है हम तुम्हें आज नहीं तो कल मौका दे देंगे लेकिन संगीत तो सबको लेकिन संगीत बजा दो महुर बजा दो तो इमानदारी से बताओ जिंदगी दाओं पर लगा देता है कि नहीं लगा देता हो और जूमने लगता कि नहीं संगीत के सामने फन हिला के जूमने लगता जिसमें विसाई विस है हमने का जब विसधर संगीत का प्रेमी हो जाता है और जूमने लगता है, जिसमें विसई विसई है, जब उसे संगीत अच्छा लगता, तो हम क्या साप से भी गयवीते हैं? क्यों भाई? अरे हमें क्यों नहीं लगेगा संगीत अच्छा? हमें बहुत प्रिय है शंगीत, लेकिन हम कथा को मूल मानते हैं, इसलिए कथा भाग ज़्यादा कहते हैं, कभी-कभी इन लोगों को मौका दे देते हैं, लेकिन मूल क्या है मेरे जीवन में? राम कथा इसलिए तुम लोग भी मूल में क्या राम कथा ही सुनना चाहते हो न हाथ उठा के समर्थन करो हाथ सब ने हाथ उठा दिया कि मूल में राम कथा, क्या बात है आएं भगवान ने कहा मैं पुत्र बन के आऊंगा मैं ही पुत्र बनके आऊंगा चिंता मत करो लिप तुए तने होग में आई मैं पुत्र बनके आऊंगा अब बगल में हाँ जोडे सत्रूपा जी खनी थी सत्रूपा ही बिलोक कर जोरे देवी मांग बद जोर चीतो हे देवी समान रूप से तुमने तपस्या की है इसलिए तुम तपस्युनी हो आप भी मांगो जो आप मांगेंगी मैं वही दूँगा हे देवी संको छोड़ो मांगो सत्रूपा जी मांगी कुछ नहीं रोने लगी भगवान बोले अरे मुझसे कोई भूर हो गई क्या हमने तो हाथ जोड़ करके प्रार्थना की कि देवी मांग बर जो रूची तोरे हे देवी आपके मन में जो रूची हो मांग लो लेकिन आप रोने क्यों लगी सत्रूपा जी ने का इसलिए रोने लगी हूँ कि हे प्रभू आज मुझे बड़ा कष्ट है मैं तो समझ रही थी कि आपको प्राप्ट करिके मेरा कष्ट दूर हो जाएगा लेकिन आज मुझे बड़ा कष्ट हुआ आपकी बाणी सुन करिके आपकी बाणी तो कष्ट को दूर कर देती है आपकी कथा जो सुनता है उसका कष्ट दूर हो जाता है लेकिन आपकी कथा मैं नएम इशारेन में संतों के मुख से सुनती रही और आज आपकी बानी जब मैंने सुनी डारेक्ट बानी कष्ट मिल गया आपकी कथा कष्ट का निवारन करती रही लेकिन आपकी बानी ने मुझे कष्ट दे दिया ये समझ में नहीं आ रहा भगवान बोले क्या कष्ट दे दिया मेरी बानी ने भगवान कापने लगे कहने मागो तो भगवान बोले देवी संबोधन तो स्त्रेष्ट संबोधन है क्यों अगर किसी नारी को देवी कह दिया जाए तो स्त्रेष्ट संबोधन है कि नहीं तो ये तो स्त्रेष्ट संबोधन है मैंने देवी कहा तो ये तो स्त्रेष्ट संबोधन है इसमें परेशानी क्या क कि आपने मेरे पती को पिता के रूप में सुईकार कर लिया है लेकिन मुझे देवी के रूप में सुईकार किया है अरे देवी नहीं अगर मेरे पती को पिता माना है तो मुझे माता के रूप में सुईकार करना पड़ेगा तभी में प्रसंद हूं माता के रूप में स्विकार करना पड़ेगा देवी में वो माता में क्यों भई पुत्र कभी भी अपनी मां से देवी नहीं कह सकता है पुत्र जब भी कहेगा तब माता ही कहेगा कि नहीं कहेगा बोलो भई कि देवी कहेगा महला पडोस के लोग रिस्तेदार गाउं गमया सब कहें देवी लेकिन पुत्र कहेगा जब भी कहेगा तो क्या कहेगा मां कहेगा माता कहेगा यदि आपने मेरे पती को पिता के रूप में सुईकार कर लिया है तो मुझे देवी नहीं मा के रूप में सुईकार करना पड़ेगा भगवान ने का छमा करो मुझसे भूल हो गई और छमा मांगते हुए भगवान कहते हैं क्या कहते हैं मा तू बिवेक मा तू बिवेक बोलो सत्रुपा जी को मा कहा कि नहीं कहा इस चौपाई में पहले कहा देवी इसके बाद छमा मांगी फिर क्या कहा मा कहा बोलो निर्गुन निराकार ब्रम सगुन साकार बन करके मा बाप फिकार कर रहा है कि नहीं कर रहा है ये है भक्ति ये भक्ति की शक्ति है इसलिए भक्ति की शक्ति ये महराज मनु उ सत्रुपा की आज प्रशंग के माध्यम से देखने को मिल रही है आज सत्रूपा जी ने कहा कि अपने पतीशे महराज मनुशे कहा स्वामी आपने पुत्र के रूप में परमात्मा को क्यों मांगा आपने स्वामी के रूप में क्यों नहीं मांगा आपने गुरू के रूप में क्यों नहीं मांगा आपने भाई के रूप में क्यों नहीं मांगा आपने पुत्र के रूप में ही क्यों मांगा कहे इसलिए पहले तो बिचार नहीं था लेकिन बानी सुनकर के बिचार बदल गया बाणी सुनकर के क्यों बदला का शरीर हमारा तुमारा अस्ति पंजर हो गया था कि नहीं कहां अस्ति पंजर शरीर तो हो गया था का अस्ति पंजर शरीर हो जाने के बाद चैतनता एक नई सक्ति का संचार बोलो बाणी से हुआ कि नहीं हुआ सत्रूपा जी बोली हाँ हुआ बाणी से बोले बस ये बाणी का प्रभाव है आज मैं दुनिया वालों को ये बता देना चाहता हूँ कि पुत्र हो तो ऐसा पुत्र हो जैसा परमात्मा पुत्र बन करके आ रहा है क्या मतलब? मतलब ये है कि बाप यदी आठ घंटे परिश्रम करके घर में लोटे आठ घंटा बाद घर में लोटे परिश्रम करके अगर तुम किसान हो तो खेत में परिश्रम करके खेत से परिश्रम करके घर में लोटो तुम अगर बैपारी हो तो प्रतिस्थान से परिश्रम करके लोटो अत्वा तुम अधिकारी कर्मचारी हो ओफिस में परिश्रम करके ओफिस से आठ घंते बाद लोटो इमानदारी से बताओ पुत्र आपका घर में मिल्याए और आप आठ घंते का महनत परिश्रम करके घर में लोटे हैं आप खेट से महनत करके आठ घंटे बाद घर में प्रवेश किये हैं और याद रखना आपका पुत्र आपसे ऐसा ब्योहार करे ऐसी बानी बोले कि आठ घंटे का परिस्रम आठ मिनट में दूर हो जाए इमानदारी से बताओ उसी को पुत्र कहोगे कि नी कहोगे बेटे की बानी सुनकर के संतान की बानी सुनकर के बेटे का ब्योहार देख करके पिता की ठकाम दूर हो जाए केवल बानी सुनकर के उसी को हम बेटा कहेंगे कि नी कहेंगे वही बेटा है और हम महनत करके घर में आए और बेटा ऐसी भासा बोला कि हमारा हादय तर्खposition सुनके ही हम बेहोस हो गए बोलो तो उसे हम बेटा नहीं कहेंगे उसे हम चपेता कहें वो बेटा बेटा नहीं है वो केवल गंद और जमीन जाजाद लेने के लिए आया है सेवा करने के लिए नहीं आया है महराज मनू कहते हैं बेटा तो मुझे घर में भी अच्छा मिला था लेकिन आज मैं बानी से प्रभावित हुआ हूँ कि ऐसा बेटा होना चाहिए अरे मेरा बेटा बानी से उतना मुझे प्रभावित नहीं कर पाया वो सेवा करने का संकल्प लिया है उसने संतुष्टी देने का प्रयास किया है लेकिन आज दिखाई नहीं दिया ये ब्रम् लेकिन ब्रम्म की बानी ने ही हिस्ट फुष्ट कर दिया ब्रम्म की बानी ने ही चैतनता प्रदान कर दी इसलिए आज मैं ये चाहता हूँ कि असली पुत्र का सुख यदि मुझे मिला है तो इस बानी से मिला है इसलिए बानी ही नहीं अब तो ससरीर पुत्र बन करके आजाओ बस मेरी यही इच्छा है और मेरी कोई कामना नहीं है आप पुत्र बन करके आजाओ महराज मनू बोले कितना समय दे दें कैवर थोड़ा सा समय ज्यादा समय नहीं थोड़ा सा समय आपको अपना रूप बदलना पड़ेगा आपको इस शरीर को छोड़ करके दूशे शरीर में प्रवेश करना पड़ेगा अच्छा तो कहां करना पड़ेगा कौन जगह बापस अपनी स्टेक में ना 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 अब आपको रगवंश में प्रवेश करना पड़ेगा किस बंश में करना पड़ेगा रगवश में क्यों इसलिए कि रगवश में दानी है तपस्वी है सत्वृति है इसलिए जिस बंश में दानी तपस्वी सत्वृति होते हैं परमात्मा कहता है उसी बंश में मैं पुत्रवन करके पैदा होता हूँ पुत्रवन करके आ जाता हूँ इसलिए अब तुम्हें रगवईश में प्रवेश करना पड़ेगा बोलो वाई मनुजी ने किस बंश में प्रवेश किया रगवईश में ते दसरत कोशिल्या रूपा कोसल पुरी प्रगट नरभूपा कोसल पुरी प्रगट नरभूपा तिनके ग्रही अब तरी हों जाई मनुजी ने का अकेले आपको मांगा था लेकिन आप अपने साथ तीन को लाएंगे कहां तीन को लाएंगे तीन हमारे सहीयोगी होंगे अच्छा तीन कौन कौन होंगे का कि अब आएंगे तब बताएंगे अब तसल्ली पकड़ो थोड़ा साथ अब अभी बताते हैं सो लेकिन अभी तसल्ली पकड़ो तो अभी पांत बजाए ऑभी राम जी का जन्म कराना आज राम जी का जन्म हो जाएगा और राम जन्म के बाद ही आरती होगी और चिंता भी सुन रहे हैं उन सब भक्तों ने दूर-दूर से फौन किये और स्वामी श्री कनग विहारी दाश्ची महराज ने भी प्रार्थना की अपने प्रतनीदी लखन दाश को भेजा कहा महराज जी शे हाँ जोड़के प्रार्थना कर दीजिए कि सबी भक्तों की इक्षा है कि ज ज्यादा से ज्यादा जगद गुरुजी कुछ सुने अरे मैंने का चिंता मत करो मैं जल्दी ही पहुंच जाओंगा और ज्यादा जल्दी हो तो हम सुबहे क्या यहां से जाओं ही नहीं रात में मन्कई पर लेट जाओं और सुबहे से बैठ जाओं मैं कहीं जाओंगा ही नही थोड़ा बाहन माहन बिलम से पहुचा और भीड भार जाम भाम ये रास्ते में क्योंकि थोड़ा दूर थेरा हूँ न नौलखी आश्रम में हमारी विवस्था जो बेतवा घाठ नौलखी घाठ है उसमें बड़ी अच्छी राम मनोहर दाश्ची महंत जी के यहां विवस्था सुन्दर दिब्य आनंदा अनभूती कर रहा हूं तो आएं आज राम जन्म की कथा और ठीक छे वज़े आरती कर रहा हूंगा ठ्यकुर्जी राम जी का जन्म वारती लेकिन देखें आप अब आंगे का विस्तार महराज मनू को आस्वासन दे दिया कि आप अयुद्या के र ये कौशिल्या होगी महरानी होगी अयुद्या की इनका नाम कौशिल्या होगा ये रगवल्ष की महरानी होगी इसलिए आप उस वंश में जन्म लेंगे और उसी वंश में में आऊंगा बहुत बढ़िया भात साथ बगवान ये कहके चले गए दीरज रखा महराज मनू के रूप में उतरित हुए महाराणी शत्रूपा कौशिल्या के रूप में उतरित हुए प्रंतु साथ हजार वर्ष के हो गये महाराज दश्रत साथ अजार वर्स के याद रखना ये बालमीक रामाइन का प्रमान दे रहा हूं आपको साथ अजार वर्स के हो गए महाराश्त्री दसरत लेकिन पुत्र नहीं हुआ पुत्रो नहीं हुआ संतान ही नहीं हुए अब कल्पना करो कोई आदमी साथ सालका हो जाए तो संतान की आसा छोड़ देता कि नहीं छोड़ देता बोलो छोड़ देता, 6 साल का ही हो जाए बहुत है, अब तो संतान की आसा ही छोड़ देता कि अब तो 60 वरस के हो गए, दसरेत जी तो 60 अजार वरस के, लेकिन कलपना करो आप 70-त अजार वरस में पुत्र नहीं हुआ, एक दिन की बात अरुन धती जी ने माता अरुन धती जी ने गुरु वसिष्ट जी से कहा कि आप रगवंश के कुल प्रोही थें कि नहीं अब कहां से प्रारंब होता है यह प्रशंग और कैसे इसका विश्टार होता है जर्श समझने की कोशिश करना बहुत बढ़िया बात में आपको बता रहा हूं माता अरुन धती ने कहा माता अरुन धती ने कहा माता जी आराम से बैठ जाएं आशिरवाद है मेरा मता ये जहां बैठी है वहीं बैठे मेरा आशिरवाद है और यह बहुत भाबुख हैं इसलिए सुनद्धा से प्रणाम करने आई है अब यह मताओं की देरखा में बैठ करें आप मेरी ओर देखें माता अरुंधती ने गुरु वशिष्ट जी महराज श्री कहा कि महराज एक बाद समझ में नहीं आ रही है आप जैसा प्रोहित आप जैसा गुरु तपस्वी रगवंश को मिला लेकिन फिर भी संतान ही नहीं होने जा रहा है रगवंश साथ अज़ार वर्ष की आई हो गई राजा की लेकिन फिर भी संतान नहीं प्राप्त हुई बसिष्टी जी हसने लगे माता अरुंधती ने कहा महराज गंभीटा से लीजिए आप साथ अज़ार वर्ष की आई बहुत होती और अभी तक संतान नहीं हुई तो रगवंश याद रखना जब तक है शूरि में प्रकाश रहेगा गंगा में परवंधारा प्रभाहित होती रहेगी तबतक रगवश सदा चलता ही रहेगा और रगवश भूशन-स्ी राम की जैजाची चार होती रहेगी इस यसे विश्व की धरती पर सदेव रगवंस भूशं स्री राम की पूजा होती रहेगी अरे तो रगवंस भूश्ण राम हैं कहां मत करो इस लिए मैं इस बात को कह रहा हूं अरुन धती कि राजा के मन में परमात्मा को पाने की जिग्यासा होनी चाहिए जिग्यासा ही नहीं है एक बार भी राजा ने मुझसे नहीं कहा कि मुझे पुत्र चाहिए संतान चाहिए तो अब जब जिग्यासा नहीं है इक्षा नहीं है तो कैसे होगा अच्छा एक बात बताओ दसरत जी महराज ने क्यों नहीं की चर्चा कम से कम एक बार गुरु जी इसके चर्णों में प्रनेपात करके चर्चा करनी चाहिए थी कि नहीं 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 दसरत जी महराज इस वात को जानते हैं कि परमात्मा कभी असत नहीं बोलता है और बचन किस ने दिया है जल्दी बोलो परमात्मा ने दिया है और परमात्मा कभी असत नहीं बोलता है यह दसरची महराज को विश्वास है इसलिए वो उम्र पर विचार नहीं कर रहे हैं लेकिन अरुम्धति जी ने का कि आज मैं जाऊंगी और जिग्यासा प्रगठ करू कि महराज सीधे आपके पास आएंगे और पुत्र की आचना करेंगे अपने प्रपाउत्र को ले करिके छोटे पुत्र का पुत्र प्रपाउत्र उसको ले करिके पहुंच गई माता अरुन्धती जैसे पहुंच गई तो कौशल्या के कई समित्रा सब दोड़ी स्वागत किया पाद प्रक्षालन किया प्रोहताईन जी आई है कौन है ओ रगवंस की प्रोहताईन प्रोहित कौन है बसिष्ट जी महराज तो बसिष्ट जी महराज अगर प्रोहित है तो अरुन्धती जी प्रोहताईन हुई कि नहीं हुई क्योंकि प्रोप्रमोशन मिल जाता है न आपने जानती माश्टरायन बन गई अपने आप डिगरी मिल गई क्योंकि पती माश्टर है तो माश्टरायन बन गई है ना पती डाक्तर है ओ पत्नी दवा देना भी नहीं जानती फिर भी डाक्तरायन प्रमोशन हो जाता है अपने आप तो ध्यान से सुनना शमजना प्रोताइंगी का सम्मान हुआ पाद प्रक्षालन आर्ती इस्तवन दस्रजी महराज भी साश्टांग प्रणाम किये कि माताजी पधारी माताजी का आश्रवाद मिले अब हाथ में लिये हैं अपने नाती को नाती पंती जो भी रहा हो हाथ में लिये हैं अच्छा जवरजस्ती ले गई थी केवल जिग्यासा पैदा करने के लिए अब जैसे ही नाती पंती को हाथ में प्रपवत्र को हाथ में लिये हैं अब इस्थती क्या बनी जरा समझना ध्यान से जिग्यासा पैदा करना है तो जै एसे ही दसरेट जी प्रणाम किये उसी समय अपने छोटे से सिसू प्रपवत्र का अंगूठा इतनी जोर से पैर का अंगूठा दवा दिया कि वो चीख मार के रोपड़ा एकदम चीख मार के दसरेट जी बोले क्या हो गया क्या हो गया